Hey guys, welcome to student notes. ये वीडियो advertising सीरीज़ की फोर्थ वीडियो है। अगर आपको पूरी सीरीज़ का वीडियो लिंक चाहिए तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं importance of advertising के बारे में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, advertising मैनेजमेंट की इस वीडियो सीरीज़ के जितने भी हमने नोट्स बनाए हैं उसकी हमने एक PDF बुक भी बनाई है। तो अगर आपको ये सारी सीरीज़ अच्छी लगती है और अगर आप इसकी बुक खरीदना चाहते हैं, उसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां आप ये देख सकते हैं कि कैसे आप हमारे इस बुक को ख़रीद सकते हैं। इस बुक को काफ़ी इजी और सिंपल लैंग्वेज में बनाया गया है विद Example, ताकि आप अपने सारे कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर कर सकें। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की ओर। Importance of advertising में हम ये 8 पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वन बाय वन हम इन्हें डिटेल में स्टडी करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है Spreading Awareness. तो एडवर्टीजमेंट का काम है लोगों में अवेयरनेस फैलाना उन प्रोडक्ट या सर्विसेज के बारे में जो मार्केट में अभी आएंगी या फिर पहले से ही मौजूद हैं, और ये new या फिर existing product या तो Customer की नीड या फिर वांट्स को, जो भी उनकी ज़रूरतें हैं उन्हें पूरा करेगा, या फिर अगर उन्हें कोई प्रॉब्लम्स है तो उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में उनकी हेल्प करेगा। एक एडवर्टीज़मेंट आपको क्या बताती है कि प्रोडक्ट और सर्विस क्या है। एडवर्टाइज़र है, उसके पास कौन सा प्रोडक्ट है या सर्विस है जो वो बेचना चाहता है, कहाँ से इसे खरीदा जा सकता है, ऑनलाइन, ऑफलाइन, स्टोर, आउटलेट्स, इन सब के बारे में भी आपको एडवर्टीज़मेंट के थ्रू अवेयर किया जाता है। कितने में आप उसे खरीद सकते हैं, आपको कितना अमाउंट उसके लिए पे करना पड़ेगा, कौन-कौन इसे खरीद सकता है और क्यों आप इस प्रोडक्ट या सर्विस को खरीदें। अब ऐसा तो नहीं है कि अगर हर कोई अपने प्रोडक्ट की एडवर्टीज़मेंट कर रहा है तो आप हर एक प्रोडक्ट खरीदना चाहेंगे। आप दिन में ऑन एन एवरेज मान लीजिए अगर आप 30 से 40 एडवर्टीज़मेंट भी देखते हैं डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज के थ्रू, तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप उन 30 या 40 प्रोडक्ट को खरीदना चाहेंगे। और क्या इंपॉर्टेंस है एडवर्टाइजमेंट की कि वो आपके ब्रांड को पॉपुलराइज करता है। किसी भी ऐसे ब्रांड या प्रोडक्ट के बारे में सोचिए जिनके साथ आप काफ़ी ज़्यादा फैमिलियर हैं, जैसे कि coca-cola और McDonald's. ये ब्रांड advertising के थ्रू अपने ग्रुप से बाहर आए हैं। अब जैसे कि मैं बात करता हूँ, मोटर बाइक काफ़ी ज़्यादा होंगी, डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स हैं, हीरो है, होंडा है, टीवीएस है, बजाज है। लेकिन जो फेमस ब्रांड है जैसे हीरो का, होंडा का, तो ये एडवर्टाइजमेंट के थ्रू अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करके, लोगों को इन्फ्लुएंस करके, अपने Customer को टारगेट करके दूसरे अपने कंपटीटर्स को पीछे करके खुद आगे आते हैं। तो वो क्या करते हैं, वो एक उनका जो ग्रुप है, उनके जो कंपटीटर हैं, उनसे वो फाइट करके एडवर्टीज़मेंट के थ्रू आगे आते हैं and make their name a brand.
जब भी हम कोई कंपनी स्टार्ट करते हैं तो एक नाम से स्टार्ट करते हैं, वो कभी भी स्टार्टिंग में एक ब्रांड नहीं होता है। चाहे वो coca-cola है, McDonald's है, बर्गर किंग है, हीरो होंडा है, मैगी है, एप्पल है, रिलायंस है, ये सारे ब्रांड एडवर्टीज़मेंट के थ्रू अपने ब्रांड्स को पॉपुलराइज करते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं कि कौन-कौन से पॉपुलर ब्रांड हैं इंडिया के, जैसे कि Reliance, H D F C bank, Infosys, Tata consultancy service, H U L, I C I C I bank. इनमें ये सारी कंपनी इंडिया से बिलोंग करती हैं। एच यू एल है, ये इंटरनेशनल कंपनी है, एम एन सी है, लेकिन इसका इंडिया में काफ़ी ज़्यादा बिजनेस है और इंडिया में सबसे ज़्यादा एडवर्टीज़मेंट इसी कंपनी के द्वारा की जाती है। थर्ड है Increasing Demand. टारगेट Customer के लिए जो भी हम एडवर्टीज़मेंट करते हैं वो काफ़ी बड़े लेवल पे की जाती है। जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया है कि ये नॉन पर्सनल नहीं होती है। जब भी हम कहीं एडवर्टीज़मेंट करते हैं तो वो किसी एक इंडिविजुअल पर्सन के लिए नहीं होती है, वो ग्रुप ऑफ पर्सन के लिए होती है। काफ़ी वास्ट पॉपुलेशन को इसमें कवर करते हैं। तो एडवर्टीज़मेंट कहीं भी हो, newspaper, magazine, billboard, radio, television, internet portal आपका कोई भी हो, प्लेटफॉर्म कोई भी हो, ये सब एडवर्टाइज़र की हेल्प करते हैं कि वो एडवर्टीज़मेंट करके अपने प्रोडक्ट की डिमांड में इंक्रीज़ कर सकता है। और जो एडवर्टाइजिंग काफ़ी अच्छे तरीके से बनाई जाती है, जो कि काफ़ी इन्फ्लुएंस करती हैं, वो कस्टमर्स को सेटिस्फाई करती हैं, उन्हें इन्फ्लुएंस करती है, जिससे कि वो चाहते हैं कि वो एक बार इस प्रोडक्ट को ज़रूर ट्राई करें। फोर्थ पॉइंट है Increased Profit. इसे हम थर्ड पॉइंट से लिंक कर सकते हैं, जिसमें हमने पढ़ा कि कैसे एडवर्टीज़मेंट डिमांड को इंक्रीज़ करती है। अगर आपकी डिमांड ज़्यादा होगी तो आपके प्रोडक्ट और सर्विस की सेल ज़्यादा होगी, सेल ज़्यादा होगी तो आपका प्रॉफिट भी बढ़ेगा। तो एडवर्टीज़मेंट जब की जाती है तो वो लार्ज नंबर ऑफ ग्रुप के लिए की जाती है सेम टाइप पे। तो अगर उस लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल जो भी आपके कस्टमर्स हैं उसमें अगर लो कन्वर्जन रेट भी देखने को मिलता है और वो आपके प्रोडक्ट को खरीदते हैं तो भी आप अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कंपनी एडवर्टीज़मेंट करती है अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज की और वो एडवर्टीज़मेंट हंड्रेड पीपल या कस्टमर्स देखते हैं। अब ये ज़रूरी नहीं है कि वो हंड्रेड के हंड्रेड कस्टमर इस प्रोडक्ट या सर्विस को खरीदेंगे। अब मान लीजिए कि हंड्रेड में से फोर्टी या फिर फिफ्टी पर्सन्स भी एडवर्टीज़मेंट देख के इस प्रोडक्ट को खरीदते हैं, तब भी कंपनी के प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी, सेल बढ़ेगी और उससे प्रॉफिट भी बढ़ेगा।
और अगर कंपनी अपनी एडवर्टीज़मेंट को काफ़ी अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट करती है तो हो सकता है कि कंपनी को एक अच्छा कन्वर्जन रेट भी देखने को मिले, जिससे कि उससे सेल भी बढ़े। सेल बढ़ेगी तो ऑफ कोर्स कि उसका प्रॉफिट भी बढ़ेगा। अब मान लीजिए कि हमने पहले लो कन्वर्जन रेट लिया, इसमें प्रॉफिट तो बढ़ेगा लेकिन इतना ज़्यादा नहीं। अब मान लीजिए कोई न्यू मोबाइल लॉन्च होता है तो हंड्रेड कस्टमर्स तक उस एडवर्टीज़मेंट को पहुंचाया जाता है। अब उसमें से अगर सेवेंटी भी इस न्यू मोबाइल को ख़रीदते हैं तो यहाँ पे सेल्स इंक्रीज़ होगी, जिससे कि कंपनी का प्रॉफिट भी इंक्रीज़ होगा। फिफ्थ पॉइंट है मेंटेन्स द existing market. एक फॉरवर्ड लुकिंग कंपनी जो हमेशा फ्यूचर को साथ लेके चलती है कि क्या हमारे फ्यूचर में गोल्स रहेंगे, पॉलिसी रहेगी, विजन और मिशन क्या होने वाले हैं हमारे, तो वो कभी भी अपनी करंट पोजीशन को लूज़ नहीं करती है। फॉरवर्ड लुकिंग के साथ यहाँ पे मैंने एक और वर्ड ऐड किया है गोइंग कंसर्न। तो हमने कंपनी लॉ और अकाउंट में ये पढ़ा है कि जब भी कोई कंपनी स्टार्ट होती है तो वो ये सोच के स्टार्ट नहीं होती है कि आने वाले चार पाँच साल में उसे अपने बिजनेस को बंद करना है। वो यही सोचती है कि आने वाले नंबर ऑफ ईयर्स तक उसे अपने बिजनेस को कैरी फॉरवर्ड करते रहना है। तो कोई भी ऐसी फॉरवर्ड लुकिंग और गोइंग कंसर्न कंपनी जो कि फ्यूचर गोल्स, पॉलिसीज, विजन और मिशन को साथ लेके चलती है, वो कभी भी मार्केट में अपनी करंट पोजीशन को लूज नहीं करती है। कंपनी की सक्सेस इस पे डिपेंड नहीं होती है कि वो कैसे मार्केट क्रिएट करता है, कैसे अपने कस्टमर अट्रैक्ट करता है अपने प्रोडक्ट की ओर, कितना वो मार्केट शेयर कैरी करता है अपने कंपटीटर के कंपैरिजन में, बल्कि इसके साथ कैसे वो उस मार्केट शेयर को मेंटेन करके रखता है और क्या वो स्टेप्स लेता है आने वाले टाइम में उसके और एक्सपेंशन के लिए, इस पर कंपनी की सक्सेस डिपेंड करती है। सिक्स्थ पॉइंट है act as salesman. Some time हम एडवर्टाइजिंग को डिस्क्राइब करते हैं एज सेल्समैनशिप। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि salesman देखिए क्या करता है, वो डोर टू डोर जाता है अपने प्रोडक्ट और सर्विस को सेल करने के लिए अपने कस्टमर्स को। सेम काम एडवर्टीजमेंट करती है, वो डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म के थ्रू आपके कस्टमर के साथ इंटरेक्ट करती है, आपके प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस करती है, उन्हें इन्फ्लुएंस करती है कि क्यों आप उनके प्रोडक्ट को लें। इसलिए बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन कभी भी लार्ज आर्मी हायर नहीं करती हैं salesman की, क्योंकि वो एडवर्टीजमेंट के थ्रू अपने कस्टमर तक अपने प्रोडक्ट को पहुंचा देती हैं। सेवन्थ है reduce his burden of job. अब ऐसा तो है नहीं कि एडवर्टीजमेंट कंपनी कर रही है तो उसे किसी भी एम्प्लॉय की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फिर भी कहीं ना कहीं उसे आर्मी तो हायर नहीं करनी पड़ेगी, लेकिन कुछ नंबर ऑफ salesman की ज़रूरत ज़रूर होगी। तो एडवर्टीज़मेंट के थ्रू जो salesman है उनका भी वर्कलोड कम होता है, क्योंकि सेलिंग करना काफ़ी चैलेंजिंग टास्क होता है और ये काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। एडवर्टीज़मेंट की एब्सेंस में अगर एडवर्टाइजिंग नहीं हो रही है तो हमारे salesman को डबल रोल प्ले करना होता है। पहला एडवर्टाइजिंग का। अब एडवर्टाइजिंग के बारे में तो हम जानते हैं कि वो क्या काम करती है, कम्युनिकेट करेगी Customer के बीच में, उन्हें बताएगी क्या प्रोडक्ट है, कितने में प्रोडक्ट है, क्या क्या फीचर है, स्पेसिफिकेशन है, कॉन्फ़िगरेशन है, क्यों आप इसे खरीदेंगे, ये आपको क्या फ़ायदा देने वाला है। दूसरा है सेलिंग का, कि किसी ना किसी तरह उस Customer को कन्विंस करना है कि वो हमारे प्रोडक्ट को खरीदे ही खरीदे। एडवर्टाइजिंग का एक और फ़ायदा होता है, अगर आपके डोर स्टेप पे कोई salesman आता है और वो अपना प्रोडक्ट बेचना चाहता है आपको, तो हमारे मन में ज़्यादातर यही क्वेश्चन मार्क होता है कि ये किसी ना किसी तरह का फ्रॉड होगा, प्रोडक्ट फेक निकलेगा या इस तरह की कोई स्कीम नहीं होगी। लेकिन अगर एडवर्टीजिंग होती है और टीवी पे वो ब्रांड आते हैं तो कहीं ना कहीं ये पब्लिक में इंटरेस्ट भी क्रिएट करते हैं, उनका कॉन्फिडेंस विन करते हैं, एक स्ट्रॉन्ग फेथ क्रिएट करते हैं Customer के माइंड में। और इस रेडी बैकग्राउंड में, क्योंकि salesman अभी आपके डोर स्टेप पे आया नहीं है, पहले से ही उसे ये पता चल चुका है एडवर्टाइजिंग के थ्रू कि क्या प्रोडक्ट है, फीचर कॉन्फ़िगरेशन एक्सेट्रा एक्सेट्रा, वो सब जानते हैं उस प्रोडक्ट के बारे में। तो अब कोई भी salesman अगर आपके डोर स्टेप पे आता है, आपको वो प्रोडक्ट बताता है, आप जानते हैं उसके बारे में, और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो salesman को ज़्यादा कुछ नहीं करना है, उसे बस बताना है कि आप इस तरह से इसे खरीद सकते हैं और उसका काम एकदम आसान हो जाता है। एट्थ एंड लास्ट पॉइंट है हमारा, it is a driving force in decision making. अगर आज की बात करें तो प्रोडक्ट एंड सर्विसेज काफ़ी कम्प्लेक्स हो चुके हैं। कम्प्लेक्स कैसे? क्योंकि large number of product and services available हैं मार्केट में, और जितने ज़्यादा लार्जेस्ट पॉसिबल वेरिएंट प्रोडक्ट या सर्विसेज के हमारे पास होंगे, उतने ज़्यादा Customer के माइंड में कंफ्यूजन क्रिएट होगी कि कौन सा प्रोडक्ट उनके लिए बेटर है। इसके साथ हर एडवर्टाइज़र जो भी प्रोड्यूसर है उस प्रोडक्ट या सर्विस का, वो ये क्लेम करता है कि उसका प्रोडक्ट ही सबसे बेस्ट है। अब यहाँ पे एक Example देखते हैं, विच बिस्किट इज़ बेस्ट. इन सब में बेस्ट कौन सा है? इन सब के अपने अपने यूएसपी भी हैं, लेकिन ये डिसाइड करना बिना ट्राई किए हुए कि इन प्रोडक्ट में कौन सा बेस्ट होगा। तो जितने ज़्यादा वेरिएंट्स अवेलेबल हैं उतने ज़्यादा Customer के माइंड में कंफ्यूजन भी क्रिएट रहती है। तो यहाँ पे decision-making में ये कैसे हेल्प करेगा वो देखेंगे। अब अगर आप किसी शॉप पे जाते हैं और आप ये सब बिस्किट्स देखते हैं तो आप ये डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि आपको कौन सा लेना है। एडवर्टीज़मेंट में आपको ये बताया जाएगा कि कौन से बिस्किट की क्या स्पेसिफिकेशन है, जैसे कि ये एक बटर बिस्किट है, चॉकलेट है, क्रिस्पी एंड टेस्टियर है, ये एक लाइट बिस्किट है। इस तरह से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कि हमें कौन सा बिस्किट यहाँ पे लेना चाहिए। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं हमारे पास इतने वेरिएंट अवेलेबल हैं कि हम बिना ट्राई किए हुए सम टाइम किसी प्रोडक्ट को ये आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं कि इनमें से कौन सा प्रोडक्ट बढ़िया होगा, जिससे कि हमारे माइंड में भी उसके रिगार्डिंग काफ़ी कन्फ्यूज़न क्रिएट होती है। तो वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपकी कोई क्वेरी है इस वीडियो या फिर किसी भी टॉपिक के लिए तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं वहीं पे आपको रिप्लाई करके या फिर अलग से वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.